सो गाईज अगर आप लोग मेरे website पे अभी traffic देखें कितना आ रहा है last month का, today का, yesterday का तो आप लोग देख सकते हैं गाईज बहुत ही अच्छे numbers में मेरे को traffic आ रहा है free website traffic is एक ऐसे website traffic source से जहां पे गाईज मन्तली आप लोगों को बहुत ही जादा बड़ा traffic देखने के लिए मिल जाता है और जादा बड़ा traffic से मतलब है गाईज 20 million से जादा का traffic देखने के लिए मिल जाता है गाईज पूरा वीडियो देखिएगा अगर आप लोगों को अच्छा खासा traffic चाहिए तो चलिए गाईज विदाउट किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं जिस website के बारे में मैं बात कर रहा हूं इसका नाम है Evernote तो Evernote लिखके simply आप लोगों को search कर देना है Google पे 31.6 million का monthly traffic इस website पे आ रहा है अगर बात करें कौन सी country से traffic आ रहा है तो US, Japan, Brazil, India and UK जैसी country से यहाँ पर traffic आ जाता है और गाईज यह तो एक website है इसके अलावा एक और website है जिस पे दोनों website को मिला के हम traffic लाने वाले हैं तो पूरा वीडियो देखिएगा सबसे पहले हम क्या करे फ्री अकाउंट यहाँ पर select करेंगे और यहाँ पर Google के थुरू या email address and password enter करके हम अपने अकाउंट बना लेंगे तो यह आप लोगों के ऊपर totally depend है आप लोग कैसे अकाउंट बनाना चाहते हैं मैं Google का use करके यहाँ पर अकाउंट बना रहा हूं तो Google मैंने select किया और मेरा जो अकाउंट है गाइस वो थोड़ी ही देर में यहाँ पर create हो जाएगा और जैसा मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि यहाँ पर एक और website के हमें need लगेगी तो इसके लिए आप पूरा वीडियो देखिए और कैसे इन दोने website को link करना है वो भी मैं आप लोगों को ब दिया अब आप लोग कहां कहां Evernote को यूज करने वाले हैं तो हम सारे प्लेटफॉर्म पर यूज करने वाले हैं तो सारी चीजों को हमने select कर लिया एंड यह किस लिए आप लोग यूज करने वाले हैं तो हम राइटिंग के लिए यूज करने वाले तो राइटिंग हमने select तो guys यह सारी settings करने के बाद अब जो हमारा account है वो successfully create हो चुका है अब आप लोगों को क्या करना है अब guys जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था हमें एक और website की need पड़ेगी तो हम उस website पर जाएंगे और वहाँ पर जाके अपना account बनाके इन दोनों website को link करेंगे और उसके तुरू हमें traffic मिलेगा तो guys जो second website है उसका नाम है post h.io तो post h.io लिखके हम simply search करेंगे गूगल पर जैसा कि देख सकते हैं guys यह website आ गई है तो हम इस पर visit कर लेंगे अब guys अगर आप लोग देखे तो यहाँ पर हम blocks बना सकते हैं और इस block को host करने के लिए हम Evernote का use करने वाल आप लोगों ने Evernote पे डाला था तो यह आप लोगों को यह चीज ध्यान रखनी है तो मैं cm email address and password enter करके आप लोगों को आगे का process बताता हूं तो देख सकते हैं मैंने दोनों चीज़े एंटर कर दी अब मैं next के button पे click कर देता हूं और जैसे ही guys मैं next के button पे click करूंगा तो I'm not a robot की capture को हमें solve करना पड़ेगा और इसके बाद ही हम आगे बढ़ पाएंगे तो मैं जल्दी से I'm not a robot की capture को solve करता हूं और इसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूं कि कैसे हमें इसके आगे का काम करना है तो देख सकते हैं I'm not a robot के capture solve कर दिया है और next के button पे click करने के बाद हमारा first step पूरा हो चुका है अब second step है हमें notebook को connect करना है तो वो कैसे करेंगे connect notebook के button पे click करेंगे और Evernote और postage.io दोनों website को interlinking हम करेंगे वो कैसे करेंगे जो जो चीजे मैं कर रहा हूं आप लोग as it is वैसा ही करिएगा authorize के button पे click कर दीजिएगा और यहां पे गाई over note open करना है तो हमने कर लिए और इसके बाद हमें एक note बनाना है postage.io notebook में तो आप postage.io notebook कहा मिलेगा तो यहां पे move note का एक option है इस पे click करेंगे और postage.io एक notebook है उसे select कर लेंगे तो हमने यह step भी पूरा कर लिए और जो third step है वो क्या है वो मैं आप लोगों को थोड़ी देर मैं बता देता हूं उससे पहले चलिए हम एक post बना लेते हैं इस website पे जिसके लिए हमें traffic चाहिए तो हम कोई भी एक post चुन लेते हैं let's suppose हमने यह post चुन लिया और इसके बाद हम क्या करेंगे guys यहां पे सबसे पहले title हम copy करेंगे और यहां पे लाके as a tease paste कर देंगे जो की ever note है आप लोगों को ध्यान रखना है guys जैसे जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूं as a tease आप वैसे ही करते हैं तभी आप लोगों को यहां पे फाइदा होगा और यहां पर article के लिए हम क्या करेंगे let's suppose मैं यह article copy करता हूं और as a tease यहां पे paste कर देता हूं images वगरा सारी जादा फाइदा होगा मुझे आप लोगों को दिखाना है इसलिए मैं आप लोगों को यह दिखा रहा हूं और guys इसके बाद आप लोगों को tag लगाना और guys tag बहुत important है ताकि आप लोगों की reach जो है वो बढ़े और यहां पर भी tag का बहुत बड़ा role है वो कैसे है मैं आप related हो और इसके बाद आप लोग क्या करेंगे आप लोग आप लोग share के बटन पर यहां पे क्लिक करेंगे तो अभी अगर आप लोग देखे तो जो privacy है इसकी only you है मतलब कि हमारे अलावा कोई भी article नहीं देख सकता है तो हम यहां पर shareable link पर क्लिक करेंगे और यहां पर जो link ह इसे हम share कर सकते हैं और इसके अलावा अभी आप लोगों ने इन दोनों website को link नहीं किया है और आप लोगों को यह article postash.io पे नहीं किया है तो वो कैसे जाएगा वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ अभी स्रिफ हमने shareable link बनाई है जो कि हम share कर सकते हैं और इसके through traffic ल आने के लिए इसे published वाला एक tag लगाना पड़ेगा जैसे हमने blogging do follow backlinks ऐसे tags लगाएते ऐसे ही आप लोग पब्लिश्ट वाला एक tag लगाएंगे और इसके बाद आप लोग क्या करेंगे postash.io पे आ जाएंगे और यह जल्दी ही इसे sync कर लेगा जैसे ही यह sync करेगा तो आप लोगों से कुछ पैसे मांगेगा बट आप लोग stay on free plan के button पे click करिएगा यह बिल्कुल free plan आप लोगों के लिए available है और इसके बाद guys आप लोगों की पूरी site आ चुकी है या बन चुकी है अब आप लोग इसे edit करेंगे और edit में सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे अ आप लोग यहाँ पे अपने website के related कुछ भी लिख सकते हैं जो कि आप लोगों के website का topic अगर आप नाम देना चाहते हैं तो नाम दे सकते हैं let's suppose मैंने blogging beast नाम दे दिया और इसके बाद guys आप लोग क्या करेंगे अपने site का title दे देंगे तो यहाँ पे title भी आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं बट आप लोगों के website से related होना चाहिए जैसे मैंने लिख दिया learn blogging और इसके बाद author हम अपना नाम ही रहने देंगे और description में हम अपने website के बारे में कुछ और चीजे लिख सकते हैं जैसे की learn blogging in simple steps या कुछ भी लिख सकते हैं जो कि हमारे website से related हो तो मैं हाँ पर लिख देता हूं learn blogging in few simple steps अब यह मैंने लिख दिया और इसके बाद guys purpose जो हमारा रहेगा वो personal रहेगा इसमें हम कोई changes नहीं करने वाले आप लोग बिजनस या educational भी कर सकते हैं category को आप लोगों को बहुत सारे options मिल जाते हैं अगर आप लोगों के category इसमें नहीं है तो आप लोगों के website से जो सबसे closest category है उसे आप लोग चुन सकते हैं जैसे मैंने web चुन लिया logo and cover photo अगर आप लोग लगाना चाहें तो लगा सकते हैं website थोड़ी और अच्छी दिखेगी इसके तुरू और ये सारी चीजे करने के बाद आप लोग simply save के button पे click कर देंगे और तो आप लोगों का post पगरा कहां से show होगा वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ आप लोगों को करना है back और यहां पे आप लोगों की website आ जाएगी अब अगर आप लोग इसे view करें तो देख सकते हैं guys यहां पे जो हमारी website सब domain के साथ बन गई है और इसमें guys हम जो article share कर और इसके through traffic ला सकते हैं और जो भी linking हमने की है वो 100% work कर रही है अगर मैं आप लोगों को inspect करके दिखाओं तो आप लोग देखेंगे कि यहां पे जो traffic है guys यहां पे जो backlink है guys वो 100% do follow है किसी भी तरीके का यहां पे no follow कहीं भी नहीं लिखा है तो हमें no follow backlink नहीं मिलेगा य जी के साथ traffic भी मिल रहा है तो guys एक तीर से हमने दो निसाने कर दिया और यहां पे हमें traffic के साथ do follow backlink भी मिल रहा है so guys I hope आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा अब वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया free website traffic source के बारे में और ऐसे ही बहुत सारे sources मैंने आप लोगों क को traffic मिलता है कि नहीं सो guys मिलते हैं next वीडियो में until then goodbye